Hello guys, I am Laxmikant Saini और आज हम फिजिक्स में क्लास नाइन्थ फिजिक्स का मोशन चैप्टर हम पार्ट टू पढ़ेंगे। तो इसमें हम देखते हैं सम एग्जांपल्स ऑफ the, हमने पिछली क्लास में हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में जाना था कि डिस्टेंस क्या होती है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। तो डिस्टेंस के बारे में हमने क्या जाना था कि डिस्टेंस क्या होता है, total distance covered by the any object, और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, a shortest path covered by the an object, displacement होता है। ओके, तो हम अब एग्जांपल में देखते हैं, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट है ए पॉइंट से बी पॉइंट तक यहाँ पे मूव कर रहा है, फिर उसके बाद में बी से सी तक मूव कर रहा है और फिर सी से बी से सी तक मूव कर रहा है। तो इसके अंदर हम दोनों चीज़ों को कंपेयर करते हैं कि डिस्टेंस क्या है और डिस्प्लेसमेंट क्या है। ओके, तो यहाँ पे डिस्टेंस क्या है, सबसे पहले डिस्टेंस क्या है, टोटल डिस्टेंस। डिस्टेंस में क्या आता है, टोटल जितना उसने कवर करा, तो टोटल के उसने कितना कवर करा, एक तो ए से बी तक कवर करा और बी से सी तक कवर करा। तो ए से बी तक कितना कवर करा, ए से बी तक थ्री मीटर, और उसी तरह बी से सी तक कितना कवर करा उसने, फोर मीटर। तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई, सेवन मीटर हो गई। ओके गाइस, ये ये आपके डिस्टेंस की डिस्टेंस आप हम मेजर कर इसमें मेजर कर लिया हमने। तो तो इसमें boy moves three metre from the A to B, A to B and four metre from the B to C. Okay, अब इसमें हम देखते हैं तो टोटल डिस्टेंस हमने देख ली कि टोटल डिस्टेंस बॉय की सेवन मीटर हो गई। अब हम डिस्प्लेसमेंट के बारे में देखेंगे इसी एग्जांपल में। तो डिस्प्लेसमेंट की सब सबसे पहले डेफिनेशन क्या बताई थी पिछली पार्ट फर्स्ट के अंदर हमने मोशन के डिस्प्लेसमेंट की डेफिनेशन क्या बताई थी, a shortest path of an object. तो शॉर्टेस्ट पाथ ये ऑब्जेक्ट का, ये यहाँ से यहाँ मूव कर रहा है, यहाँ से फिर यहाँ मूव कर रहा है, तो इसका शॉर्टेस्ट पाथ ये होगा क्या? नहीं, ये उसका शॉर्टेस्ट पाथ होगा सी तक पहुँचने में, जो सी तक ये रीच करेगा, यहाँ तक सी तक रीच करने में ये शॉर्टेस्ट पाथ होगा उसका, ये भी नहीं होगा, तो ये होगा, ये भी नहीं होगा। तो जो एग्जैक्ट इसके जो डायगोनल है, एग्जैक्ट ए पॉइंट से सी पॉइंट तक डायरेक्ट जो लाइन खींचती है उसी के अलोंग स्ट्रेट लाइन खींचती है, उसी के अलोंग उसका ये शॉर्टेस्ट पाथ होगा। ओके, और उसे ही हम डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। तो अब हमें डिस्टेंस निकालनी है ए टू सी, ये डिस्प्लेसमेंट हमारा होगा। तो ए टू सी हम निकालने के लिए हमें पता है जब नाइन्टी डिग्री होता है कोई भी एंगल, क्योंकि यहाँ से नाइन्टी डिग्री ये मूव कर रहा है, तो हम पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम के अंदर क्या हम करते हैं, पाइथागोरस जो थ्योरम होता है उसमें A C square A C square हम क्या करते हैं, A C square equals to A B square plus B C square, A C square equals to A B square plus B C square, ये हम फॉर्मूला लगाते हैं। ये फॉर्मूला याद तो होगा आपको, मैथ में जनरली ये फॉर्मूला आता है पाइथागोरस थ्योरम वाला। तो A C square equals to A B square plus B C square, और हमें निकालना क्या है, ए सी निकालना है, यहाँ तो स्क्वायर आ रहा है तो ए बी का स्क्वायर कर लो नाइन प्लस बी सी यहाँ पे फोर है तो फोर का स्क्वायर कर लो सिक्सटीन, यहाँ पे एडअप करने से हमारे पास में आया ट्वेंटी फाइव।
तो अब ये हमारी वैल्यू आई ए सी स्क्वायर। इस चीज़ को मत भूलना आप कि यहाँ पे वैल्यू आती है ए सी स्क्वायर की। अब उसको हम ए सी में कन्वर्ट करेंगे तो इसका रूट निकाल लेंगे, तो ए सी स्क्वायर टू हमारे पास में आएगा फाइव मीटर डिस्प्लेसमेंट आएगा इसका। ओके गाइज, तो फाइव मीटर डिस्प्लेसमेंट आएगा। These two different physical quantities distance and the displacement are used to describe the overall the motion of an object and to locate the final position with respect to initial position. Means initial position से final position, यहाँ पे initial position थी, हमने यहाँ से ऐसे मोमेंट स्टार्ट करा था, यहाँ से हमने मोमेंट स्टार्ट करा और हम फाइनल जो हमारी हुई वो सी तक हुई। ओके, तो इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक जो इस शॉर्टेस्ट जो पाथ होता है वो तो डिस्प्लेसमेंट होता है, और इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक जो टोटल डिस्टेंस होती है वो क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है। ओके, सॉरी डिस्टेंस होता है। ओके, तो हम इन दोनों चीज़ों के बारे में समझ चुके हैं शायद कि डिस्टेंस क्या होता है और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। डिस्प्लेसमेंट होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस और डिस्टेंस क्या होता है total distance covered by an object. Okay guys, अब इसके बाद में हम देखते हैं, आज हम टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए मोशन में दूसरा टॉपिक पढ़ते हैं, uniform and non uniform motion. तो यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म मोशन को हम समझते हैं कि यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है और un uniform motion non uniform motion क्या होता है। तो यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है, when the body covers the equal distance in equal interval, when the body when the body covers equal distance in equal interval of the time, then such motion is called the uniform motion. तो यहाँ पे हम एग्जांपल देखते हैं, जैसे कोई भी ए ऑब्जेक्ट है वो यहाँ से फाइव सेकंड के अंदर वन मीटर की ट्रेवल करता है और आगे आगे के बी पॉइंट पर ये पहुँचता है, उसके बाद में फाइव सेकंड के बाद में वो वन मीटर के वो डिस्टेंस कवर करता है, फिर आगे के सी से डी तक वह फाइव सेकंड के अंदर ही वन मीटर का डिस्टेंस वो कवर करता है। तो यहाँ पे आपने ऑब्जर्व करा होगा ए से बी तक टाइम फाइव सेकंड, बी से सी तक भी फाइव सेकंड और सी से डी तक भी उसका टाइम फाइव सेकंड है। उसी तरह ए से बी तक उसका डिस्प्लेसमेंट डिस्टेंस वन मीटर, उसी तरह यहाँ पर भी बी से सी में भी वन मीटर और सी से डी में भी वन मीटर है। तो हम यहाँ पे देखेंगे ए से डी तक यहाँ पे टोटल डिस्टेंस में, टोटल इंटरवल में ए से B, B to C, C to D equal time के अंदर इक्वल इक्वल टाइम में यहाँ पे फाइव सेकेंड में इक्वल डिस्टेंस यहाँ पे ट्रेवल करी जा रही है वन मीटर, तो इसे हम यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे। ओके गाइज, अब हम आगे बढ़ते हैं examples of the uniform motion. Uniform motion के एग्जाम्पल के बारे में देखते हैं, difference between the five. Okay, तो ये यहाँ पे आपको कुछ चार्ट दिया हुआ है, उससे हम समझेंगे कि डिफरेंस क्या होता है, डिफरेंस बिटवीन the example. एक एग्जांपल यूनिफॉर्म मोशन का एग्जांपल क्या है, तो टाइम लगता है किसी भी एक ए ऑब्जेक्ट है उसको जीरो सेकेंड है, five second, ten second, fifteen second, twenty second, twenty five second, thirty second और थर्टी फाइव सेकेंड। तो जब वो जीरो इनिशियल पोजीशन में होता है और फाइव सेकंड के अंदर, टाइम इन सेकंड में दिया हुआ, फाइव सेकंड के अंदर उसकी डिस्टेंस ट्रेवल होती है two two metre distance travel होती है। उसके बाद में वो जब टेन सेकंड टेन सेकंड का टाइम उसके पास होता है तब वो कितनी डिस्टेंस पर होता है, फोर मीटर पर डिस्टेंस पे होता है। वैसे ही फिफ्टीन किलो फिफ्टीन सेकंड पर उसकी जो डिस्टेंस होती है वो उसने वो कवर कर लेता है सिक्स मीटर। उसी तरह ट्वेंटी पे एट और ट्वेंटी फाइव पे टेन और उसी तरह थर्टी पे ट्वेल्व, थर्टी फाइव पे फोर्टीन। तो यहाँ पे आप आपने ऑब्जर्व करा पूरी जितनी भी डिस्टेंस है यहाँ पे, यहाँ से जीरो से वन फोर तक जो जो भी यहाँ पे डिस्टेंस दी हुई है वहाँ का जो डिफरेंस है वो टू का है। उसी तरह टू एंड फोर में भी डिस्टेंस जो डिफरेंस है टू का है और ट्वेल्व टू फोर्टीन के अंदर भी डिस्टेंस टू का है डिफरेंस, एट टेन के अंदर भी डिफरेंस टू टू मीटर का है। उसी तरह टाइम के अंदर अपन डिफरेंस देखते हैं, thirty to thirty five five second, उसी तरह twenty five to thirty five second का डिफरेंस है, fifteen to twenty five second का डिफरेंस है, five to ten five five second का डिफरेंस है। तो यहाँ पे सब जगह फाइव सेकंड का डिफरेंस है और यहाँ पे फाइव मीटर का टू सेकंड का टू सॉरी फाइव सेकंड का डिफरेंस है और यहाँ पे जो डिस्टेंस के अंदर है डिस्टेंस में टू मीटर का यहाँ पे डिफरेंस है। तो इसको हम ए, क्या कहेंगे, यूनिफॉर्म मोशन। क्यों कहेंगे यूनिफॉर्म मोशन? यूनिफॉर्म मोशन इसलिए कहेंगे इक्वल टाइम इंटरवल के अंदर इक्वल डिस्टेंस यहाँ पे ट्रेवल की जा रही है, तो इसे हम यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे। ओके गाइज, तो bus A travels the equal distance in the equal interval of the time. Motion of the motion of the motion of the bus A is uniform motion. तो ये यूनिफॉर्म मोशन का एग्जांपल रहा। वहाँ पे जो टाइम होता है इक्वल टाइम में इक्वल जब डिस्टेंस ट्रेवल की जा रही है तो उसे हम यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे। ओके गाइज, अब हम आगे बढ़ते हैं, नॉन यूनिफॉर्म मोशन के बारे में बात करते हैं। नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या होता है? When a body covers an unequal distance, इस चीज़ को आप अच्छे तरीके से समझना। Unequal distance is equal is equal interval of the time. या तो अनइक्वल यहाँ पे डिस्टेंस हो, अनइक्वल डिस्टेंस हो, अनइक्वल को मैं क्रॉस से करता हूँ, या टाइम यहाँ पे इक्वल हो। ओके, और और equal distance equal distance interval equal distance interval of time is called the non uniform motion. Means यहाँ पे ये बोलना चाह रहे हैं कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन वहाँ होगा जहाँ पे टाइम इक्वल होगा और डिस्टेंस यदि अलग होगी, डिफरेंट होगी, वहाँ पे कुछ डिफरेंस होगा डिस्टेंस में, या फिर टाइम में डिफरेंस हो, या फिर डिस्टेंस सेम इंटरवल के अंदर सेम वहाँ पे जो डिस्टेंस है वो ट्रेवल की जा रही है। ओके, तो इन दोनों ही केस के अंदर जब एक में अनइक्वलिटी आ जाए, या तो डिस्टेंस में इनइक्वलिटी आ जाए या टाइम में इनइक्वलिटी आ जाए, तो उसे हम कहेंगे non uniform motion. Okay guys, तो हम इसको एग्जांपल के द्वारा समझते हैं। जैसे ए से सी कोई भी एक ये एग्जांपल लेते हैं हम, ए से बी हम पहुंचते तो फाइव सेकेंड और बी से सी तक देखते हैं तो सेवन सेकेंड है।
और यहाँ पे ए से बी तक वन मीटर और यहाँ पर बी से सी पर भी वन मीटर की डिस्टेंस यहाँ पे ट्रेवल की जा रही है। तो यहाँ पे हम ऑब्जर्व करें तो वन वन मीटर या डिस्टेंस तो सेम है, डिस्टेंस सेम। यहाँ हमने क्या देखा इस एग्जांपल में, डिस्टेंस सेम कवर कवर कर रहा है, बट यहाँ पे जो टाइम है, टाइम यहाँ पे सेम कवर नहीं की जा रही है, तो नॉन नॉन यूनिफॉर्म मोशन। उसी तरह यहाँ पे हम देखेंगे ए से बी और बी से सी, तो यहाँ पर ए से बी के अंदर टाइम तो सेम है फाइव सेकेंड, बी से सी के अंदर टाइम सेकेंड टाइम सेम है फाइव सेकेंड, बट जो यहाँ पे डिस्टेंस जो ट्रेवल की जा रही है वो कितनी है, ए से बी में तो वन मीटर है और बी से सी में वन पॉइंट फाइव मीटर है। तो यहाँ पे टाइम सेम है बट डिस्टेंस अनइक्वल है। तो दोनों ही केस के बारे में बात करी थी, unequal non uniform non uniform motion के अंदर या तो डिस्टेंस सेम हो टाइम अलग हो, या टाइम सेम हो या डिस्टेंस अलग हो, ओके, अनइक्वल हो, तो हम नॉन यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे। और यूनिफॉर्म मोशन किसे कहेंगे, जिसमें इक्वल टाइम इंटरवल के अकॉर्डिंग डिस्टेंस वहाँ पे इक्वल ट्रेवल की जा रही हो, तो उसे हम यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे। ओके गाइस, ये यूनिफॉर्म मोशन का हो गया और ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन की टू कंडीशंस हो गई और उसको हम विद एग्जांपल हम समझ चुके हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, examples of the non uniform motion. अब हम examples of the non uniform motion के बारे में देखेंगे कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन का हम एग्जांपल के द्वारा अच्छे तरीके से हम इसको समझ सकते हैं। तो फर्स्ट एग्जांपल है, यहाँ पे यहाँ पे एक चार्ट दिया हुआ है, यहाँ पे चार्ट दिया हुआ है, तो इसके अंदर टाइम इन सेकंड है, bus B, time time in second zero second, five second, ten second, fifteen second, twenty second, इसी तरह आगे से। उसी तरह distance covered by zero, two, five metre, nine metre, thirteen metre, twenty metre. अब यहाँ पे अपन डिफरेंस देखते हैं। अब देखो यहाँ पे ये एरो लगा हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ पे हम डिस्टेंस देखते हैं, टाइम देखते हैं, फाइव से टेन, यहाँ पे फाइव सेकंड का डिफरेंस है। उसी तरह टेन से फिफ्टीन के अंदर भी फाइव सेकंड का डिफरेंस है। उसी तरह ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव में फाइव सेकंड का डिफरेंस है। उसी तरह ट्वेंटी फाइव और थर्टी में फाइव सेकंड का डिफरेंस है। मतलब यहाँ पे टाइम तो सेम है, बट डिस्टेंस के अंदर यदि हम देखें, इन दोनों में डिफरेंस टू टू मीटर का है डिस्टेंस में, इन दोनों में डिफरेंस थ्री मीटर का है, इन दोनों में फोर मीटर का है, इन दोनों में फोर इन दोनों में भी फोर मीटर का है। उसी तरह इसमें सेवन मीटर का है, इसमें फाइव मीटर का है, इसमें फाइव मीटर का है। तो यहाँ पे डिस्टेंस अनइक्वल है, टाइम सेम डिस्टेंस अनइक्वल, तो इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे non uniform motion. Okay guys, तो अब इसको पढ़ते हैं। Bus bus B covers the unequal distance in the equal interval of the time. Bus B covers in the unequal distance in equal interval of time. यहाँ पे टाइम टाइम तो सेम है, इक्वल है, बट डिस्टेंस अनइक्वल है, तो उसे हम नॉन यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे।
अब हम सेकंड एग्जांपल की तरफ बढ़ते हैं, नॉन यूनिफॉर्म मोशन, जहाँ पे या तो डिस्टेंस, नॉन यूनिफॉर्म मोशन के बारे में जैसे ही बात आए तो क्या देखना है, या तो टाइम टाइम का इंटरवल सेम हो और डिस्टेंस सेम नहीं हो, या टाइम का इंटरवल सेम नहीं हो बट डिस्टेंस सेम हो, दोनों ही कंडीशंस के अंदर क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म मोशन होगा। ओके, तो अब हम देखते हैं examples of the non uniform motion. Bus भी है यहाँ पे, सेकंड एग्जांपल है यहाँ पे। तो यहाँ time in second zero, five, seven, eleven, fifteen, twenty, twenty eight and thirty one. Distance की हम देखें तो zero, two, four, six, eight, ten, twelve and fourteen. यदि हम सब का डिफरेंस देखते हैं यहाँ पर, जितने भी यहाँ पे डिस्टेंस गिवन है तो इन सब का डिफरेंस हमें टू मीटर हमें मिलेगा। देखो जीरो से टू में टू टू मीटर, टू से फोर में टू मीटर, फोर से सिक्स में टू मीटर का डिफरेंस, डिस्टेंस में टू मीटर का डिफरेंस है। और यहाँ पे जो टाइम में है, टाइम में डिफरेंस सब में वेरी कर रहा है, टाइम में डिफरेंस सेम नहीं है। देख देख लो यहाँ पे जीरो से फाइव में फाइव सेकंड का, और यहाँ से फाइव टू सेवन में टू सेकंड का, सेवन टू इलेवन में फोर सेकंड का, इलेवन टू फिफ्टीन में फोर सेकंड का, उसी तरह fifteen to twenty five second का, यहाँ पे एट सेकंड का, यहाँ पे यहाँ पे थ्री सेकंड का। ओके, तो यहाँ पे टाइम तो टाइम में वेरिएशन है, टाइम में वेरिएशन है बट डिस्टेंस सेम है। तो ये क्या होगा, नॉन यूनिफॉर्म मोशन होगा। Bus B covers the equal distance in unequal time interval. एकदम सही बोला है, डिस्टेंस सेम है, equal distance but unequal time interval, दोनों केस की बात हो गई। Hence motion is called the non uniform motion, non the motion is called the non uniform motion. अब हम आगे बढ़ते हैं। In our daily life mostly there are the non uniform motion. हम जनरल लाइफ की बात करते हैं कि हमारे डेली रूटीन के अंदर जितने भी मोशंस होते हैं, मोस्टली हमारे मोशन जो होते हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन होते हैं, यूनिफॉर्म मोशन बहुत ही रेयरली मिलते हैं। तो यहाँ पे हम एग्जांपल देख सकते हैं, car moving once crowded street. जैसे कोई भी मूविंग कार है, तो जैसे कोई हम हाईवे पे जा रहे हैं, हाईवे तो हाईवे पे तो चांस हो सकता है, जैसे ट्वेंटी किलोमीटर की हम बात करें, कोई पार्ट ऑफ डिस्टेंस की बात करें तो ट्वेंटी किलोमीटर के अंदर मान लो वहाँ पे ज़्यादा व्हीकल नहीं आ रहे हो और हाईवे पे आपको पता है रोड एकदम रोड रोड पे आराम से स्पीड अच्छी रह पाती है कार्स की, तो यहाँ पे इक्वल डिस्टेंस के अंदर सेम टाइम में सेम डिस्टेंस यहाँ पे ट्रेवल की जा सकती है, क्योंकि यहाँ पे ऑब्स्टेकल्स बहुत कम होते हैं यहाँ पे। ओके, यहाँ पे ऑब्स्टेकल्स नहीं होते, तो यहाँ पे सेम टाइम में सेम डिस्टेंस ट्रेवल की जा सकती है स्पीड को मेंटेन करके, क्योंकि यहाँ पे कोई ब्रेकर नहीं होते हैं, स्पीड मेंटेन कर सकते हैं हम और कोई भी ऑब्स्टेकल्स नहीं होते हैं। बट अब हम यदि हम बात करें, यहाँ पे एग्जाम्पल एग्जाम्पल गिवन है, एक car moving once in the crowded street. जैसे क्राउडेड स्ट्रीट है हमारी, कोई भी क्राउडेड स्ट्रीट है, यहाँ पे ये कोई पर्सन आ गया, फिर यहाँ पे कोई खड़ा है, कोई यहाँ पे है, कोई यहाँ पे है, तो क्या हुआ, टाइम के अकॉर्डिंग जो डिस्टेंस जो ट्रेवल करेगा वो कहाँ पे ज़्यादा रुकेगा, कहीं पे कम रुकेगा, कहीं पे ज़्यादा रुकेगा। तो एक नॉन यूनिफॉर्म मोशन के अंदर ये इसको हम अज्यूम मानेंगे इसको। ओके, और सेकंड एग्जांपल की हम बात करते हैं, a person is jogging in a park. अब ये जॉगिंग कर रहे हैं, हम पार्क में जॉगिंग कर रहे हैं, तो पार्क में ऐसा तो है नहीं कि हम शुरू के अंदर एकदम कांस्टेंट स्पीड से ही दौड़ेंगे। शुरू में हम तो थोड़ा सा जोश रहेगा, हम तेज़ दौड़ेंगे, शुरू में थोड़ा जोश रहेगा, थोड़ा सा तेज़ दौड़ेंगे। फिर धीरे धीरे हमारे साथ में क्या हुआ, धीरे धीरे हमारे साथ में होगा कि हम धीरे धीरे स्पीड को कम कर देंगे, क्योंकि हमारी कैपेसिटी नहीं होगी, तो हम धीरे धीरे इस चीज़ को कम कर देंगे। ओके गाइज, तो a person is jogging in a park, तो इसका ये बेस्ट एग्जांपल है नॉन यूनिफॉर्म मोशन का। अब हम देखते हैं कैन, तो हम देखते हैं अब इसमें, तो हम इसमें देखते हैं can displacement और can displacement of object be negative. अब हम एक पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं कि क्या डिस्प्लेसमेंट जो होता है, जो shortest path covered by any of object जो होता है, क्या वो नेगेटिव भी हो सकता है? हाँ, ये हो सकता है। अब ये डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव कैसे हो सकता है, इस इस चीज़ के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो yes, the displacement can the negative can be negative if the distance covered in a back backward direction is more than in the forward direction. Means ये कोई एग्जांपल है, ए पॉइंट से यहाँ पे बी पॉइंट तक जा रहा है, ए पॉइंट से बी पॉइंट तक यहाँ पे फाइव मीटर है, फिर उसके बाद में वापस से बी पॉइंट से वो रिटर्न होके, वो पर्सन वापस से रिटर्न होके यहाँ पे आ रहा है, वापस से डी पॉइंट तक आ रहा है, डी पॉइंट तक फाइव मीटर, और फाइव मीटर से वापस से पीछे की तरफ जा रहा है, बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है ई पॉइंट तक फाइव मीटर। तो यहाँ पे जो फॉरवर्ड डायरेक्शन होगी वो फाइव मीटर की होगी, और जो बैकवर्ड डायरेक्शन होगी वो कितने मीटर की होगी, टेन मीटर की होगी। तो there is difference there is difference between the forward direction and the backward direction. So there is displacement. यहाँ पे जो हम मेजर करेंगे डिस्प्लेसमेंट को, वो हम नेगेटिव मेजर करेंगे। ओके, यहाँ पे नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट हो सकता है। कब हो सकता है? जब बैकवर्ड डायरेक्शन में फॉरवर्ड डायरेक्शन की रेस्पेक्ट में ज़्यादा डिस्टेंस यदि ट्रेवल करे तो डिस्प्लेसमेंट भी नेगेटिव हो सकता है। Okay, hope you guys you like it that video.